हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे एकदम न्यू तरीके से मोमोज और ये momos recipe आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पेज पे ये recipe देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए। और देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं recipe. सबसे पहले हम पैन रखेंगे गैस पर, इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल और ऑयल को गर्म होने देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं गर्म हो गया है और ये आधा चम्मच ऑयल है, ज़्यादा नहीं है। अब हम ऐड करेंगे हींग आधा चम्मच। हींग को हम थोड़ा सा पका लेंगे, साथ ही में ऐड कर देंगे हरी मिर्च बारीक टुकड़ों में कट करके। ये दो हरी मिर्च है, ज़्यादा नहीं है। आपको तीखा पसंद है तो और ऐड ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और तीखा पसंद नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं हरी मिर्च को। यहाँ पर मैंने ऐड किया है बंद गोभी घिस के लिया है और बारीक टुकड़ों में कट करके प्याज लिया है, शिमला मिर्च ज़्यादा नहीं है, शिमला मिर्च एक है और प्याज भी एक है। और आपके पास जो सब्ज़ी अवेलेबल है वो ऐड कर सकते हैं इसमें, अपने पसंद से सब्जियाँ डालिए। और साथ ही में ऐड कर देंगे यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक और नमक को मिक्स कर देते हैं। और सब्जी को ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, सिर्फ सॉफ्ट करना है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये सॉफ्ट होना शुरू हो गया है। अब हम ऐड कर देंगे इसमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच और मिक्स कर लेंगे। साथ ही में ऐड करेंगे यहाँ पर कसूरी मेथी और यहाँ पर आपके पास हरी धनिया पत्ता हो तो ऐड कर सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत बढ़िया से ये सॉफ्ट हो गया है, ये पक चुका है। अब इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ करके पैन को नीचे उतार लेते हैं। देखिए बहुत बढ़िया हो चुका है। अब हम एक थाली लेंगे, थाली के अंदर डालेंगे मैदा। मैंने एक कटोरी मैदा लिया है, आप देख सकते हैं। और आप ज़्यादा मोमोज बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा मैदा के यूज करके ज़्यादा मोमोज बना सकते हैं। अब हम ऐड करेंगे नमक और यहाँ पर ऐड किया है मैंने एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। अब हम ऐड करेंगे इसमें कॉर्नफ्लावर दो चम्मच। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हाथों से मिक्स करेंगे, हाथों से बहुत बढ़िया मिक्स होता है। और यहाँ पर देख सकते हैं मैंने बहुत बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए डो बनाएंगे। मैंने यहाँ पर गुनगुना पानी लिया है, ना तो गर्म है और ना ही एकदम ठंडा है। हाथ सहने लायक मैंने पानी गर्म लिया है। और यहाँ पर देखिए मैंने ये डो फॉर्म में आने लगा है। और ज़्यादा पानी हम ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही पानी ऐड करेंगे, ना तो ये गीला हो जाएगा। यहाँ पर देखिए मैंने सॉफ्ट सा डो बना के रेडी कर लिया है। और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे, उसके बाद मोमोज बनाएंगे। यहाँ पर दस मिनट बीत चुका है, आटा बहुत बढ़िया से सेट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और कोई अब इसे गूंदने की ज़रूरत नहीं है, ये मोमोज बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब हम चलिए मोमोज बनाते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा आटा रख लिया है थाली के अंदर भी, ताकि ये बेलने में काम आएगा, चिपकेगा नहीं। और यहाँ पर हम थोड़ा सा पोर्शन उठाएंगे और मोमोज बनाएंगे। और अपने हिसाब से आप बड़ा या छोटा मोमोज बना सकते हैं, अपने पसंद से शेप दे सकते हैं। और कोई सा भी डिज़ाइन बनाइए अपने हिसाब से, जैसे भी डिज़ाइन बनाना चाहते हैं। मोमोज के बहुत सारे डिज़ाइन होते हैं। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा चकले के ऊपर आटे को डालकर बेल लूँगी। और यहाँ पर देख सकते हैं मैं रोटी जैसे बेलूँगी।
और देखिए ये हो गया, बहुत ही पतला बेला है। आपको जितना ये पतला बेला सकता है वो उतना बेल सकते हैं आप। और यहाँ पर अब हम जो फिलिंग तैयार करके रखा है वो डाल देते हैं। और यहाँ पर मैंने दो से तीन चम्मच डाल दिया है, आप देख सकते हैं। और चारों तरफ से हम इकट्ठा कर लेंगे, इस तरीके से बरोबर कर लेंगे। और जो यहाँ से नीचे से हम फोल्ड कर देंगे रोटी को उठाकर। देखिए इस तरीके से, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान तरीका है। अब हम क्या करेंगे, चाकू से कट लगाएंगे। यहाँ पर मैंने पानी नहीं लगाया है, ऐसे ही चिपका रही हूँ। और एक चाकू से मैं यहाँ पर कट लगा दूँगी। देखिए इस तरीके से। इसे डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगता है, एक बार बना के देखिएगा। बहुत ही सिंपल और बहुत आसान तरीका है ये। अब हम क्या करेंगे, दूसरी तरफ से उठाकर इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल तरीका है। आप चाहे तो नॉर्मल जैसे मोमोज बनता है मार्केट में वो भी बना के रेडी कर सकते हैं। और ये तरीका एक बार ज़रूर अपनाइएगा, ये बहुत ही सुंदर लग रहा था ये डिज़ाइन, एकदम डिजाइन वाला मोमोज बना था। और अब हम किनारे को कट कर लेते हैं दोनों तरफ से और इसे हम दूसरी लोई में इस्तेमाल कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, फोर्क से इस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे। बहुत ही डिजाइनदार बना था, बहुत ही सुंदर लग रहा था ये डिज़ाइन। देखिए किनारे किनारे से भी हम डिज़ाइन बना लेंगे। अब हम इस तरह से भी डिज़ाइन बना लेंगे और देख सकते हैं डिज़ाइन बन गया है ये। और आपको मैं उठा के भी दिखा देती हूँ। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में, बहुत ही सुंदर लग रहा है। और बाकी कभी हम ऐसे ही बना के रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं सारे मोमोज बना के रेडी कर लिया है और देखने में कितना सुंदर लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है ना, बिल्कुल नया डिज़ाइन है ये। एक बार ट्राई जरूर से कीजिएगा। और बाकी मोमोज मैंने ऐसे भी बना के रेडी किया है, देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, स्टीम कर लेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर इडली वाली बर्तन लिया है, देख सकते हैं। आप चाहे तो कढ़ाई के अंदर भी स्टीम कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इडली वाली बर्तन लिया है, स्टैंड लिया है, देख सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देंगे ताकि चिपकने का डर नहीं रहे। और यहाँ पर देख सकते हैं ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे, बस हल्के हल्के से लगा देंगे। और चलिए मोमोज जो हमने हमने डिज़ाइन बनाया है वो डाल देते हैं इसके अंदर, चारों खंदे के अंदर। और यहाँ पर देखिए मैंने चारों खंदे के अंदर में डाल दिया है। और यहाँ पर देख सकते हैं मैंने चारों खंदे के अंदर डालकर स्टीम हम कर लेंगे। और यहाँ पर इडली वाले बर्तन के अंदर मैंने पानी डाल दिया है, पहले से ही डाल दिया था, गर्म हो गया है बहुत बढ़िया से। अब हम जो स्टैंड है वो डाल देंगे इसके अंदर और पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे गैस पर। इसको ढक देते हैं। पंद्रह मिनट में बहुत बढ़िया से स्टीम हो जाएगा। और पंद्रह मिनट के बाद आपसे फिर हम मिलते हैं, स्टीम होने देते हैं इसे।
यहाँ पर पंद्रह मिनट बीत चुका है और गैस ऑफ करके मैंने नीचे उतार लिया है इडली स्टैंड को। अब हम क्या करेंगे, प्लेट को नीचे निकाल लेते हैं और अब हम मोमोज़ को भी एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे और निकाल के आपको हम दिखा देते हैं कितना सुंदर मोमोज़ बना है। और यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सारे मोमोज़ को निकाल लिया है और घर का बना हुआ मोमोज़ बहुत ही टेस्टी लगता है और हमको पता होता है कि हम मोमोज़ के अंदर क्या-क्या डाला है, इसीलिए हेल्दी होता है घर का बना हुआ मोमोज़। आप एक बार घर पे बनाएंगे तो आप मार्केट के लाना भूल जाएंगे। और देख सकते हैं मैंने सारे मोमोज़ को प्लेट के अंदर निकाल लिया है और कितना सुंदर लग रहा है देखने में, जितना सुंदर देखने में लग रहा है उतना ही खाने में ये टेस्टी है। देख सकते हैं मैंने सारे मोमोज़ रेडी कर लिया है। अब चलिए हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं चटनी के साथ। मैंने चटनी भी बनाया है लेकिन recipe शेयर नहीं किया है क्योंकि लंबी वीडियो हो जाती, कोई लंबी वीडियो नहीं देखता है। अब हम आपको तोड़ के भी दिखा देते हैं अंदर का टेक्सचर और देख सकते हैं कितना लजीज बना है मोमोज। और फ्रेंड्स ये recipe आपको कैसी लगी, ज़रा सा अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसी नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।